इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे किस तरीके से आप अपने मोबाइल के माध्यम से NPS Account में पैसे जमा कर सकते हो। चाहे आपके पास tier 1 अकाउंट हो, चाहे आपके पास tier 2 अकाउंट हो, दोनों ही केस में जो तरीका है वो सेम होता है, ठीक है। तो NPS Account में पैसे जमा करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में इस वाले पेज को खोलना होगा, इस वाली वेबसाइट को खोलना होगा। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, ठीक है। नीचे आप आओगे तो यहाँ पर आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको सबसे ऊपर वाले में अपना यूज़र आईडी पासवर्ड डालना होगा। यूज़र आईडी आपका प्रैन नंबर होता है जो कि आपके प्रैन कार्ड पे लिखा होता है, ठीक है। यूज़र आईडी पासवर्ड डालने के बाद आपके सामने डैशबोर्ड खुल जाएगा और यहाँ पर सबसे जो पहला ऑप्शन है ऊपर ट्रांजैक्ट ऑनलाइन पे क्लिक करना है और सेकंड नंबर पे लिखा हुआ है कंट्रीब्यूट ऑनलाइन पे क्लिक कर दो, ठीक है। इसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर एक्सेप्ट पे क्लिक कर देना है, इनकी जो टर्म एंड कंडीशन है। इसके बाद ये वाला पेज खुलेगा, यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में ओटीपी लेने के लिए सिंपली कैप्चा कोड डालना होगा और वेरीफाई पैन पे क्लिक करना होगा। इसके बाद जो भी नंबर आपके पैन कार्ड में लगा हुआ है उस पर एक ओटीपी आएगा और ओटीपी डाल के आपका जो पैन कार्ड है वो वेरीफाई हो जाएगा एक तरह से, ये मान लीजिए, ठीक है। देखिए ऊपर नंबर भी आ गया था और यहाँ पर हमें सिंपली ओटीपी डाल के सबमिट पे क्लिक करना है। इसके बाद हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा कि हमें अपने कौन से अकाउंट में पैसे जमा करने हैं। जैसे कि मैं अभी tier 2 अकाउंट में पैसे जमा कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं ढाई सौ रुपये जमा कर रहा हूँ। आपकी मर्जी है कितने में कर सकते हो, पर tier 2 अकाउंट के लिए मिनिमम अमाउंट ढाई सौ रुपये होता है। सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद एक बार दोबारा से वेरीफाई कर लो और नीचे आपको यहाँ पर रेजर पे पे क्लिक कर देना है, ये आसान रहेगा आपके लिए। इसके बाद नीचे आना है और यहाँ पर दोनों जो टर्म एंड कंडीशन है इसको आपको एक्सेप्ट कर लेना है इस तरीके से और सिंपली मेक पेमेंट पे यहाँ पर क्लिक कर देना है। एक बार दोबारा से चेक कर लो। इसके बाद आपको यहाँ पर सिंपली प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन खुल जाएंगे पेमेंट करने के। आप जिस मर्जी चाहे उससे पेमेंट यहाँ पर कर सकते हो। चलिए मैं पेमेंट कर देता हूँ यूपीआई के माध्यम से। अब यहाँ पर दोस्तों आपके पैसे जमा हो चुके हैं और नीचे की साइड में देखिए लिखा हुआ है सक्सेसफुली, ठीक है। अब आपको कुछ भी नहीं करना, आपकी पेमेंट हो चुकी है। आप इसकी स्लिप को डाउनलोड भी कर सकते हो प्रिंट एंड डाउनलोड स्लिप पे क्लिक करके, ठीक है। अब अगर आपको चेक करना है कि भाई आपके पैसे जो अभी आपने भरे हैं वो ऑनलाइन एंट्री हुई है या फिर नहीं हुई है, या फिर अभी तक आपने कितने पैसे भर दिए, उसको चेक करने के लिए आपको वापस होम पेज पे आना होगा, ठीक है। होम पेज पे वापस आओगे लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पे जाना है, इन्वेस्टमेंट पे, और ट्रांजैक्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद आपको सेलेक्ट करना होगा कि आप कौन सा अकाउंट की स्टेटमेंट चाहते हो, tier 1 की या फिर tier 2 की, वो आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। मैं tier 1 की कर रहा हूँ फिलहाल के लिए और यहाँ पर मैं मैं सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है।
और यहाँ पर दोस्तों आप इसको जूम करोगे तो यहाँ पर आपको इस सेक्शन में दिखेगा नंबर ऑफ़ कंट्रीब्यूशन में टू कंट्रीब्यूशन आ रही है, यानी कि अभी तक हमने दो बार पैसे जमा किए हैं और कितने पैसे हो गए, ये सब कुछ एंट्री यहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जो पेमेंट अभी हमने करी है वो यहाँ पर आपको दिखाई नहीं देगी, ठीक है। अगर आप तुरंत चेक करोगे तो दिखाई नहीं देगी, आपको एक दो दिन बाद चेक करना पड़ेगा, तब आपकी पेमेंट दिखाई देगी, ठीक है दोस्तों। कहीं आप टेंशन लो कि भाई पैसे जमा कर दिए पर यहाँ पर दिखाई नहीं दे, ठीक है। इस वीडियो के अंदर इतना ही। इसके अलावा अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है या कुछ समझ नहीं आ रहा है या आपसे पेमेंट नहीं हो पा रही है और कुछ अलग प्रॉब्लम आ रही है तो प्लीज़ आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हो या फिर इसी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिख देना, मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। इस वीडियो को मैं ख़त्म करता हूँ। Thank you very much video देखने के लिए।